मैं कांग्रेस पार्टी और अशोक गहलोत का गुलाम हूँ। मेरे जैसा वफादार। उनको मैं कहना चाहता हूँ 25 साल तक जनता ने उनके ऊपर विश्वास किया। सरकारें भी बीजेपी की बनी तो वो क्या नींद में थे? उनके एक भी काम बताए ना।
मदन प्रजापत को लेकर अगर बात की जाए तो ये परसेप्शन रहता है कि मदन प्रजापत अशोक गहलोत के साथ भी कभी रहते हैं, कभी सचिन पायलट के साथ भी रहते हैं। हालाँकि अब दोनों के बीच सब कुछ ठीक है। कहीं ना कहीं नुकसान नहीं होगा मदन प्रजापत को शीर्ष नेतृत्व का? साढ़े चार साल और कार्यकाल हो चुका है, लगभग लगभग कुछ महीने ही चुनाव में बसे हैं। क्या लगता है मदन प्रजापत को कि काम जो है वो थोड़े से बाकी रह गए? मदन प्रजापत इन्हीं तीन तारीखों के भरोसे की इस बार जनता के बीच जाएँगे, जनता इसको लेकर कहीं भी हाँ आखिरकार हमारा जिला बन गया और ये इसमें सबसे बड़ी सफलता मदन प्रजापत की है। अच्छा, आपके विपक्ष वाले तो कह रहे हैं कि मदन प्रजापत जो उन्होंने जूते त्याग दिए, जिले को लेकर लगातार संघर्ष करते रहे, लेकिन क्षेत्र के लोग जो पानी की समस्या से जूझ रहे हैं। यहाँ के बालोतरा अगर शहर की बात करो तो यहाँ भी पानी की समस्या रही।
मैं आज भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देता हूँ कि अगर आप सनातन धर्म को मानते हैं तो गीता को साक्षी रख, मैं राजनीति छोड़ दूँगा, नहीं तो उनको राजनीति छोड़नी पड़ेगी। इतना चैलेंज।
नमस्कार, मैं हूँ अशोक शेरा और आप देख रहे हैं नेताजी ऑनलाइन। आज हमारे साथ राजस्थान के सबसे चर्चित नेताजी हैं। वर्तमान में आप विधायक हैं और हाल ही में राजस्थान सरकार ने इन्हें एक बड़ा तोहफा दिया है। मैं बात कर रहा हूँ मदन प्रजापत की। राजस्थान की उस विधानसभा क्षेत्र से आप विधायक हैं जिस विधानसभा में देश की दूसरी सबसे बड़ी रिफाइनरी बन रही है। मदन प्रजापत से तमाम सवालों के जवाब मांगे जाएँगे। जनता के लिए इन्होंने अपने कार्यकाल में क्या काम किए, इनको क्या लगता है कि वो काम अब अधूरे रह गए हैं और अगली बार अगर मैं विधायक बना तो वो काम जनता के लिए करूँगा। और इस बार ये जनता के पास किन मुद्दों को लेकर वोट मांगने जाएँगे और जिस तरीके से भाजपा दावे कर रही है कि इस बार जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है, उनको लेकर इनका क्या कहना है। मदन जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे नेताजी ऑनलाइन में। और पहला सवाल, साढ़े चार साल और कार्यकाल हो चुका है, लगभग लगभग कुछ महीने ही चुनाव में बसे हैं। क्या लगता है मदन प्रजापत को कि काम जो है वो थोड़े से बाकी रह गए?
देखो, आपने सुना होगा, हमारे माननीय लोकप्रिय मुख्यमंत्री जी ने एक बात कही कि आप मांगते मांगते थक जाओगे, मैं देते देते नहीं थकूँगा। और मैं धन्यवाद देता हूँ, आभार व्यक्त करता हूँ कि आजादी के बाद में पचपदरा विधानसभा क्षेत्र में भूतो न भविष्य इतने काम न हुए और न हो सकते हैं। जो मांगा कभी भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने हमें निराश नहीं किया और इतने खुश हैं।
और जनता ने स्वीकार किया है। भारतीय जनता पार्टी के लोग बोलते हैं काम तो हुआ है, चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो चाहे हेल्थ का हो, और हमारा तो जिला बन गया जो चालीस सालों पुरानी मांग, खुद रेवेन्यू मंत्री यहाँ से होते हुए भी जिला नहीं बना सके, लेकिन आज हमारी मन की मुराद जो पूरी हुई है, हम मुख्यमंत्री जी का मेरी ओर से, पूरी जनता की ओर से, छत्तीस कौम की ओर से दिल से आभार व्यक्त करते हैं।
हम्म। हम्म।
और बोलते थे ये तो घोषणा हुई है, कब बनेगा, पैसा कहां से आएगा। कई लोगों ने तंज कसे कि नंगे पैर घूमने से कोई जिला थोड़ी बनता है।
हम्म।
आज मुझे खुशी है कि लोकतंत्र में हमने जो प्रण लिया, प्रयास किया, मेहनत की, आज उसका परिणाम है कि घोषणा तो हुई, चार महीनों के अंदर गजट नोटिफिकेशन अधिसूचना कल जारी हो गई और परसों सात तारीख को माननीय मुख्यमंत्री जी एक साथ में उन्नीस जिलों का वर्चुअल उद्घाटन कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और रही बात, दो हजार करोड़ रुपया का बजट आवंटन कर दिया।
हम्म।
और लोग कह रहे थे नंगे पांव घूमने से जिला बनता है तो क्या कपड़े उतारने से स्टेट बनेगा।
हम्म।
मैंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। मेरा एक ही लक्ष्य था कि जनता ने जो भरोसा करके मुझे एक दूसरी बार राजस्थान की विधानसभा में आशीर्वाद देके भेजा है, तो मेरा मकसद था, लोग क्या कहे मैंने कभी भी कोई प्रतिक्रिया नहीं दी।
हम्म। हम्म।
हमारा मूल मकसद था बालोतरा जिला बने और आज वो घड़ी आ गई कि तीन तारीख इतिहास में दर्ज हो जाएगी कि पहली कि बालोतरा जिले का जन्म कब हुआ तो सत्रह मार्च, और अधिसूचना जारी कब हुई चार अगस्त, और जिला कलेक्टर कार्यालय का विधिवत उद्घाटन कब हुआ तो सात अगस्त को।
हम्म। हम्म।
ये तीन तारीखें इतिहास में दर्ज होगी, आने वाली युगों युगों तक ये इतिहास बन गया।
मदन प्रजापत इन्हीं तीन तारीखों के भरोसे के इस बार जनता के बीच जाएंगे, जनता इसको लेकर कहीं भी हाँ आखिरकार हमारा जिला बन गया और ये इसमें सबसे बड़ी सफलता मदन प्रजापत की है, ये विश्वास है आप?
देखो, जनता लोकतंत्र में माई बाप होती है।
हम्म।
हमने जो भी विकास कार्य किया है तो हमारा धर्म और फर्ज है, हमने कोई एहसान नहीं किया। और आज ये सभी निर्णय लोकतंत्र में जनता के ऊपर छोड़ता हूं कि जनता का विश्वास, आपसी प्रेम, भाईचारा ये हमारा बना रहे।
हम्म।
और मुझे पूरा यकीन है कि दिल से जुड़े हुए लोग हैं हमारे, हमारे को पूरा आशीर्वाद। आप मानो पचपदरा जैसी विधानसभा में दो बार एक साधारण कार्यकर्ता को दो बार विधानसभा में भेजना, अब जिला तो बना है, जिले के अलावा जो जो मांगा, आज मुझे कहते हुए बड़ा गर्व है कि चाहे कोई क्षेत्र ले लो, दूधवा क्षेत्र में पंद्रह सोलह सीनियर हाई सेकेंडरी है, एक को छोड़कर पंद्रह करने का सौभाग्य मुझे मिला।
हम्म। हम्म।
मंडली क्षेत्र में उन्नीस सीनियर हाई सेकेंडरी स्कूल है, और दो को छोड़कर सत्रह मुझे करने का सौभाग्य मिला, इनसे ज़्यादा मुझे क्या सुकून होगा?
हम्म। अच्छा, आपके विपक्ष वाले तो कह रहे हैं कि मदन प्रजापत जो उन्होंने जूते त्याग दिए, ज़िले को लेकर लगातार संघर्ष करते रहे, लेकिन क्षेत्र के लोग जो पानी की समस्या से जूझ रहे हैं। यहाँ के बालोतरा अगर शहर की बात करो तो यहाँ भी पानी की समस्या रही।
देखो, कई लोगों की बातें जायज़ है,
हम्म।
पानी की कमी नहीं है, रिफाइनरी की वजह से आबादी पचपदरा की तीन गुना बढ़ गई।
हम्म। हम्म।
बालोतरा में बाहरी मजदूर, इंजीनियर इतना बढ़ने से तकलीफ तो होती है, और एक दिन में तकलीफ आता नहीं होती। मीठा पानी हमने लाया है, तो बालोतरा की हमने एक प्रपोजल बनाया है कि एक महीने के लिए बड़ा स्टोरेज हो, जब स्टोरेज बनेगा तब ये समस्या का समाधान होगा। बाकी उन विपक्ष वालों का बोलना, उनको मैं कहना चाहता हूं 25 साल तक जनता ने उनके ऊपर विश्वास किया, सरकारें भी बीजेपी की बनी, तो वो क्या नींद में थे? उनके एक भी काम बताए ना कि मैं कह सकता हूं पचपन करोड़ से हॉस्पिटल बन रहा है, सौ करोड़ से ओवरब्रिज बना है, इतनी स्कूलें खुली है, मीठा पानी हमने लाया, तमाम विकास कार्य 200 करोड़ की सीवरेज अभी पर, पर टेंडर भी हो गए, कार्य आदेश हो गए, और फर्स्ट भाग के सीवरेज का काम वो भी हमने हमारे कार्यकाल में किया। दूसरे भाग का जो सैंक्शन था पांच साल इन्होंने ठंडे बस्ते में डाल दिया, वापस हमने मेहनत करके सीवरेज लाई। तो जो आप बताओ, जसोल में सात करोड़ से सीएससी भवन बनाया, मंडली में साढ़े पांच करोड़ में हुआ है, और कल्याणपुर में एक एसडीएम कार्यालय के अलावा कॉलेज मांगा दे दिया, तहसील मांगी दे दी, आईटीआई मांगी दे दी, इंग्लिश मीडियम स्कूल मांगी दे दी, कस्तूरबा आवासीय बच्चियों के लिए हॉस्टल दे दिया, समाज कल्याण का एस सी एस टी हॉस्टल। आपको मुझे बताते हुए बड़ी खुशी है कि पहले बालोतरा विधानसभा में तीन हॉस्टल थे, आज उनकी संख्या आठ हो गई, और बालोतरा में एक साथ में तीन लड़कियों के हॉस्टल कोई दे सकता है? जो मुख्यमंत्री मांगा, एससी के लिए अलग, एसटी बालिकाओं के लिए अलग और जनरल बालिकाओं के लिए अलग। कल्याणपुर में एससी एसटी हॉस्टल के अलावा उनके तमाम भवन डेढ़ करोड़ रुपए की लागत से ब्लॉक सीएमएसओ कल्याणपुर में अलग भवन बन रहा है, अंग्रेजी माध्यम के भवन बने। तो जो हमने मांगा है, समिति का, पंचायत समिति का भवन हो, समाजों के छात्रावास हो, मैं इतने काम हुए सरकार में कि आप योजनाओं के अलावा जो दस योजनाओं का लाभ है वो तो आपको मालूम है, अलग है, लेकिन योजनाओं के अलावा धरातल पे हमें भी उम्मीद नहीं थी कि आज मैं एक बात आपको बताऊं कि जब मैं पहली बार MLA बड़ा सब पीएससी सीएससी हॉस्पिटल थे, आज उनकी संख्या अठारह हो गई।
हम्म। हम्म।
हमने एक और डिमांड की तो पत्र में जवाब आया कि आपके आबादी जनरल में तीस हजार के ऊपर एक होता है और डेजर्ट और पहाड़ी इलाका में बीस हजार के ऊपर है, तो बीस हजार की जगह तीन हॉस्पिटल उल्टे ज्यादा है।
हम्म।
कोई विधानसभा में जनसंख्या के अनुपात से कहीं भी ज़्यादा नहीं है। तो सात आठ हॉस्टल समाज कल्याण के और कहीं है, ज़्यादा हॉस्पिटल कहीं है।
हम्म।
तो हमने जो मांगा हाईवे, थोब पाटोदी से सीधा जोधपुर के लिए हाईवे बन गया। हमने पैंसठ किलोमीटर का बालोतरा मूंगड़ा उमरलई वाया दवा तक पैंसठ किलोमीटर के ज़िले की तीन सड़कें दी, उसमें मुख्यमंत्री जी ने हमारा लाड रखते हुए एक मुझे दी। तो कुल मिला के मतलब मेरा कि चाहे सड़क का विकास हो, चाहे शिक्षा का हो, शिक्षा का भवन हो। अब ये तो कह देंगे एक भवन छोटे पड़ रहे हैं, तो हम ही जानते हैं कि आठवीं से सीधी बारहवीं टोटल स्कूलें बन गई, तो भवन तो आठवीं वाले तो छोटे ही होते हैं।
छोटे ही होते हैं।
तो ये हमारे को जनता ने आशीर्वाद दिया। तो तमाम ये स्कूलों के भवन के अलावा या शानदार मिनी सचिवालय बने, सर्किट हाउस बने, पैंसठ सत्तर डिपार्टमेंट के कार्यालय बनाने पड़ेंगे। और बाकी बिना मेहनत बिना संघर्ष के ये संभव नहीं है। और जनता जागरूक है कि मेहनत करने वालों को आशीर्वाद देती है।
बिल्कुल। मदन जी, अगर आपके विधानसभा क्षेत्र का नाम कोई लेते हैं, चाहे दिल्ली में या जयपुर में, जब पचपदरा का नाम जहन में आते हैं, सबसे पहले उनके दिमाग में रिफाइनरी जरूर आती है। और रिफाइनरी को लेकर अगर हम बात करें तो यहाँ के युवाओं में इस बात को लेकर कि है कि भी यहाँ के स्थानीय युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है। मदन प्रजापत चाहते हैं कि उनकी पैरवी करके और जब भी रिफाइनरी शुरू हो तो उनको प्राथमिकता दी जाए युवाओं को, क्योंकि ये चुनाव में मुद्दा रहने वाला है।
मैं आपको ये बता दूं कि जब माननीय मुख्यमंत्री जी का दौरा था, हम सब ने दबा के पैरवी की कि चाहे सीएसआर फंड हो, चाहे स्थानीय लोगों को रोजगार मिले और पेट्रोकेमिकल हब है।
हम्म।
और हमें गर्व इस बात का है कि हिंदुस्तान की सबसे बड़ी नौ मिलियन टन की रिफाइनरी अगर हिंदुस्तान में कहीं नहीं है, इतनी बड़ी रिफाइनरी, तो क्रूड ऑयल आएगा, तेल वापस जाएगा और सैकड़ों उत्पाद यहाँ से निकलेंगे। तो ये उत्पाद निकलने के बाद में इतना रोजगार मिलेगा वो तो अलग है, लेकिन रिफाइनरी के लिए हमने पैरवी की है, कुछ हद तक कामयाबी भी मिली है, लेकिन जो युवाओं की भावना के अनुरूप सफलता नहीं मिली है, तो मैं तो आप जानते हो कि मैं कभी सत्ता का मुझे मोह नहीं रहा। हम तो सत्ता में थे तो भी संघर्षी जीवन है, सत्ता में नहीं थे तो भी संघर्षी जीवन है। रिफाइनरी के लिए 100 किलोमीटर तक हजारों लोगों के सामने हमने जोधपुर तक पैदल यात्रा निकाली, मुख्यमंत्री जी ने हरी झंडी दिखाई और जिले के लिए डेढ़ साल नंगे पांव घूमे और भी मीठे पानी के लिए हमने संघर्ष किया। तो अगर रिफाइनरी में युवाओं को हक नहीं मिला तो मैं आज भी खुला बात कह रहा हूं कि मैं युवाओं के साथ में था, साथ में हूं, चाहे कितना भी संघर्ष विरोध, उसमें हमें कभी न डरे हैं न डरेंगे।
अच्छा, अपन पचपदरा से निकलते हैं, अब सीधी राजधानी चलते हैं। मदन प्रजापत को लेकर अगर बात की जाए तो ये परसेप्शन रहता है कि मदन प्रजापत अशोक गहलोत के साथ भी कभी रहते हैं, कभी सचिन पायलट के साथ भी रहते हैं। हालाँकि अब दोनों के बीच सब कुछ ठीक है, कहीं ना कहीं नुकसान नहीं होगा मदन प्रजापत को शीर्ष नेतृत्व का?
देखो, दुनिया बातें कुछ भी करे, आप अखबार में पढ़ा होगा, मैं कांग्रेस पार्टी और अशोक गहलोत का गुलाम हूं, मेरे जैसा वफादार शुरुआती राजनीति में अशोक गहलोत जी नहीं होते तो हमारे जैसे बिना सिफारशी आदमी को टिकट कौन देता?
हम्म। हम्म।
गहलोत जी ने दिया। उनके दिल में जगह है, वो जानते हैं कि मदन प्रजापत क्या है, कौन है, और हमें गर्व है कि ऐसा नेता हमें मिला कि कभी निराश नहीं किया था।
हम्म। हम्म।
जिले वाली 19 जिले, देश आजादी के बाद में इतने बड़े जिले, एक तरह से मैं कह सकता हूं क्रांतिकारी फैसला है कि तेलंगाना आंध्रा के बाद में इतनी बड़ी संख्या में, आप ही बता दो कि हिंदुस्तान में ऐसा कोई स्टेट है जो 19 जिलों का बड़ा फैसला को लेने की हिम्मत रखता है, तो उस व्यक्ति का नाम है अशोक गहलोत।
हम्म।
आज दिन तक क्यों नहीं हुए? कोई किसी ने, लोगों को उम्मीद थी 5 बनेंगे, 7 बनेंगे, अब लोग कह रहे हैं यार सासोर बन गया, खैरथल बन गया, दूदू बन गया। तो मतलब मुख्यमंत्री जी के दिल में हमारे लिए जगह है कि भाई आज वो व्यक्ति ये संघर्ष कर रहा है। आपने सुना होगा उन्होंने खुद ने कहा कि ये इनको मैंने खूब समझाया, खूब प्रयास किए, नहीं माना, आखिर में मुझे जिलों का निर्णय करना पड़ा। जब बाड़मेर आए तो उन्होंने एक ही बात कही कि सड़क मांगेंगे, पानी मांगेंगे, बिजली का काम मांगेंगे, हॉस्पिटल मांग, मुझे क्या मालूम जिला मांग लेंगे, लेकिन इन्होंने मांग लिया है तो मुझे करना पड़ा। तो आज आप अंदाज लगाए, अब तो वही कई कह रहे हैं ये तो पहले बन गए थे। भगवान मालिक है, क्या बोल रहे हैं, क्या विरोध कर रहे हैं, मणिपुर की तुलना राजस्थान से कर रहे हैं, बड़ी शर्म आती है। मैं ईमानदारी से कहता हूं, मारवाड़ी में कहावत है, मार वकोणी बेटो,
हम्म।
मैं कुछ नहीं बोलूंगा, सब निर्णय जनता के ऊपर छोड़ता हूं कि मैंने अगर MLA रहकर आराम किया है, एक साधारण व्यक्ति की तरह MLA के बावजूद संघर्ष ही जीवन, कर्म ही जीवन, हमने मेहनत में कोई कसर, जनता ने भरोसा किया, आशीर्वाद दिया, हमने मेहनत की। और ईमानदारी से कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के लोग एक कमेटी बनाकर
हम्म।
गीता को साक्षी मानकर तुलना कर ले, अगर उस तुलना में काम में वो हमारे कहीं बराबर ही टिकते हैं या हमने कम काम किया है, तो मैं आज भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देता हूं कि अगर आप सनातन धर्म को मानते हैं तो गीता को साक्षी रखते, या तो मैं कह रहा हूं मैंने ज्यादा काम किया, या ईमानदारी ये बता दे तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा, नहीं तो उनको राजनीति छोड़नी पड़ेगी। इतना चैलेंज, क्योंकि उसका कारण है कि ईश्वर का हमें आशीर्वाद है, कोई न कोई शक्ति काम करती है, बिना आशीर्वाद ये संभव नहीं है।
हम्म।
दो बार मुझे आशीर्वाद जनता ने दिया, दो बार भी सरकारें बनी, और कोई कहते नहीं कर्म ठोक, तीन बार बने।
हम्म। हम्म।
जब जीतते हैं सरकार चली जाती है, जब हार, हारते हैं सरकार आ जाती है।
हम्म।
दो बार भी सरकार बनना और लोकप्रिय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी का बनना, ये संजो संयोग के कारण इतना विकास हुआ है। बाकी मैं अकेला नहीं कर सकता।
अच्छा मदन प्रजापति, आपने बताया कि ये संजोग है, किसी ऊपर वाले का आशीर्वाद है। इसके साथ साथ अगर मदन प्रजापत को लेकर बात करें तो क्षेत्र में मदन प्रजापत का जब भी दौरा होता है या लोगों के बीच जाते हैं तो काफी एक क्रेज रहता है कि मदन जी आ रहे हैं, मतलब इस क्षेत्र के लोगों में काफी क्रेज है। क्या विशेष कोई लोगों से जुड़ा है?
मैंने शुरू में कहा किसी को मंत्री का मोह होता है, इसलिए डरते हैं कि मुख्यमंत्री जी नाराज हो जाएंगे, जनता की पैरवी नहीं करते हैं।
हम्म।
मैंने कोई मोह नहीं रखा। मैं MLA को पद को बड़ा नहीं माना, मैंने कभी नहीं मानता हूं।
हम्म।
मैं हर जगह यही कहता हूं कि मैंने कभी जातिवाद की राजनीति नहीं की।
हम्म।
सत्तीस कौम, शायद सौ वोटों वाला विधानसभा में कोई कौम है, वही मेरे लिए बराबर, मैंने उनको मान सम्मान दिया है बिना भेदभाव। न तो मैं जातिवाद की राजनीति करता हूं, न बदले की राजनीति करता हूं, और हर जगह एक ही बात बोलता हूं कि MLA बाद में हूं और मदन भाई आपका पहले हूं। तो इसलिए मैंने हमेशा साधारण से साधारण आम आदमी से सीधा जुड़ाव है। चाहे रात को दिन को कोई भी आम आदमी फोन करता है, मुझे कई लोग पूछते हैं कि आपको थकान नहीं होती, आपको परेशानी नहीं होती है। जब लोगों का आशीर्वाद, लोगों का प्रेम और लोगों का जो मैं देखता हूँ, मिलता हूँ, तो वो इतना मुझे आशीर्वाद और प्रेम और प्रेम से बातें करते हैं, मुझे थकावट परेशानी सब दूर हो जाती है। मतलब एक तरह से एक नशा है कि लोग मिले, ज्यादा भीड़ हो, आम आदमी से बात करें, चाहे घर में आए तो दरवाजा खुला है। परिवार का सहयोग के बिना आप मानते हो कि एक आदमी क्या करे, लेकिन आम आदमी के लिए हमारा दरवाजा पहले भी खुला था।
हम्म। हम्म।
हम जाते हैं तो लोग ईमानदारी से कह रहा हूँ, बड़ी खुशी होती है कि MLA कई होते हैं, कई बदले की भावना से काम करते हैं, कई टारगेट बढ़ा के काम करते हैं। मैंने कोई भी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता भी कह दे कि मदन भाई ने सरकार नहीं होने के कारण बदले की भावना से हमारे को परेशान किया है, चाहे कर्मचारी है। मैं तो हर बार कर्मचारियों को बोलता हूँ मैं मेरी मर्जी से न मैंने किसी को हटाया, न ट्रांसफर में विश्वास करता हूँ। और रही बात मैं खुद कहूँ या नहीं कहूँ, आप सर्वे करवा ले कि कोई भी सरपंच या कर्मचारी अधिकारी अगर एक बंदा भी मिल जाए मदन भाई ने ट्रांसफर पोस्टिंग में या किसी को वेगार या किसी का एक रुपया भी कोई साबित कर दे, तो ये प्रेम है। इसलिए मैं दो बार जीता और आज जनता इंतजार कर रही है चुनाव में, और मैं तमाम जनता के ऊपर छोड़ता हूं कि जनता जो निर्णय करे, मेरा काम है मेहनत करना, आगे भी किए आगे भी करेंगे। और जनता का आशीर्वाद ही, जनता ही माई बाप है। बाकी चुनाव लड़ने वाला मजबूत नहीं है या होशियारी से कोई जीत नहीं सकता।
हम्म।
जनता प्रेम से आशीर्वाद देती है और जनता ही माई बाप है।
बिल्कुल।
हम बड़े नहीं हैं, जनता बड़ी है।
निश्चित रूप से मदन प्रजापत का कहना है कि इस बार जनता जो है, जो मैंने काम किए हैं, जनता के ऊपर ही मैं छोड़ता हूं कि जनता को क्या निर्णय करना है। लेकिन देखने वाली बात होगी कि वर्ष 2023 के चुनाव में यहां की जनता विधायक का ताज किसके सर पर रखती है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।